भीलवारा जिले के आसींद क्षितर के एक गाव में पहले ताई शराबी युवक ने 16 साल की नाबालिग से जादती का प्रयास किया और जब नाबालिग चिलाई ताई उसे गला दबा कर मान डाला इसके बाद आराईपी नारायन गुरजर गाव के पास स्थित एक मंदिर में जाकर छिप गया पुलिस ने उसे गिरफतार कर हत्या और पाय अकसाई एक्ट में मामला दर्ज किया है आसीन देस रेचो सुरेश डाबरिया ने बताया कि बच्ची सुमबार शाम करीब पांच बजे खेत में चारा लेनें गई थी इसी दा अराण युवक नारायन गुरजर शराब के नशे वहां पहुंचा और बच्ची से दुशकर्म का प्रयास किया वह चिलाई ताय आरायपी ने किशायरी का गला दबा दिया जिससे उसकी माय अर्थाय गई काफी देर तक बच्ची घर नहीं लोटी तो परिजनों ने तलाश की देर शाम उसका शव पडोसी के खेत में मिला बच्ची के शव का मेडिकल बोर्ड से पोस्ट मॉर्टम करवाया गया चिकित सकों ने प्रथम दृष्ट या मौत की वजह गला दबाने से होना बताया है ज्यादती हुई या नहीं इसकी पुष्टी मेडिकल बोर्ड की रिपोर्ट के बाद ही हो सकेगी पुलिस का कहना है कि आराईपी अप राधिक प्रवृत्ती का है उस पर चायरी सहित कई आराईप लगे हुए है वह नशे का आदी है और गाउं में आए दिन उत्पात मचाता रहता है ग्रामी नाए ने पुलिस काय बताया कि उसकी ऐसी ही हरकताएं की वजह से उसे जानवर कहते थे